हे गाइस, क्या हाल चाल हैं आप सभी के। स्वागत है आप सभी का pilibhit shahgarh gauge conversion की अपडेट में। गाइस, pilibhit से shahgarh के बीच में 30 और 31 मार्च के दिन यहां पे कमिश्नर ऑफ रेलवे सेफ्टी के इंस्पेक्शंस किए गए थे। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि pilibhit shahgarh के बीच में जो CRS हुआ था उससे आप लोगों ने क्या ऑब्जर्व किया, तो शायद आप लोग कहेंगे कि हमें सिर्फ इतना पता है कि यहाँ पे CRS conduct हुआ है, यानी ट्रायल्स कंडक्ट हुए हैं। लेकिन मैं आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि यहाँ पर जो कमिश्नर ऑफ रेलवे सेफ्टी के इंस्पेक्शंस हुए हैं उसके अंदर भारतीय रेलवे ने क्या कुछ ऑब्जर्व किया है, क्या कुछ पूरा मैकेनिज्म था जिसकी वजह से यहाँ पे CRS वगैरह हुआ, और साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि क्या रीजंस हैं जिनकी वजह से अभी तक यहाँ पे जो ट्रेनों के inauguration है, यानी जो उद्घाटन है pilibhit shahgarh रेल लाइन का, वो नहीं हो पाया है। लेकिन इससे पहले कि मैं वीडियो को शुरू करूं, अगर आप चैनल पर नए आए हैं और रेलवे से जुड़े कंटेंट देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं कर रखा है, वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, एंड तक बने रहिएगा। चलिए शुरू करता हूं आज की अपनी इस अपडेट को। गाइज, सबसे पहले जानते हैं pilibhit shahgarh रेल लाइन के अंदर जो कमिश्नर ऑफ रेलवे सेफ्टी के इंस्पेक्शन हुए हैं उसमें क्या कुछ ऑब्जर्वेशन निकल कर आई है और क्या कुछ ऑब्जर्व किया गया है। पहला, इक्विपमेंट इंस्पेक्शन को लेकर यहाँ पे इंस्पेक्शन वैन के अंदर आपको और हमें देखने को मिलता है। इंस्पेक्शन वैन के अंदर यहाँ पे अल्ट्रासोनिक फ्लो डिटेक्शन इक्विपमेंट और साथ ही में ट्रैक ज्योमेट्री मेजरमेंट सिस्टम आप लोगों को देखने को मिलता है, जिससे यहाँ पे इंस्पेक्शन हो पाता है। और सेकंड चीज, कम्युनिकेशन सिस्टम देखने को मिलता है, जिसमें जो CRS की टीम होती है वो रेलवे के अथॉरिटीज़ के बीच में कम्युनिकेशन करती है और तुरंत किसी भी समस्या का समाधान करती है अगर कोई समस्या हो तो। तीसरे नंबर पे आप लोगों को रिकॉर्डिंग सिस्टम देखने को मिलता है। जैसा कि आप जानते हैं, इंस्पेक्शन के दौरान कई सारी चीज़ें यहाँ पे होती हैं। रेलवे ओवरऑल एक रिपोर्ट तैयार करता है जो कि रेलवे बोर्ड को यहाँ पे उनको सौंपनी होती है। अब ऐसे में रिकॉर्डिंग सिस्टम बेहद इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि कोई भी चीज़ अगर आप यहाँ पे आप मान लीजिए जैसे कि कोई फॉल्ट देखने को मिलता है तो उसको यहाँ पे आप कह सकते हैं रिकॉर्डिंग सिस्टम के जरिए रिकॉर्ड कर लिया जाता है और वो एक रिपोर्ट की तरह तैयार करके यहाँ पे पूरी परीक्षण के यहाँ पे दस्तावेज की तरह यहाँ पे रेलवे बोर्ड को सौंपा जाता है। फोर्थ चीज़, यहाँ पे सेफ्टी इक्विपमेंट्स होते हैं। CRS van में आप लोगों को सुरक्षा के लिए उपकरण भी देखने को मिलते हैं, जैसे कि इमरजेंसी ब्रेक्स और फायर एक्सटिंग्विशर्स। फिफ्थ पॉइंट है वर्क स्टेशंस। यहाँ पे वैन के अंदर मेंबर्स के लिए वर्क स्टेशंस होते हैं, जहाँ पे वो जो हैं वो डाटा एनालाइज करते हैं और कोऑर्डिनेशन बैठाते हैं, और ये सभी यहाँ पे जो डाटा कलेक्शन होता है ये रेलवे बोर्ड को सौंपना होता है। इसके अलावा आप लोगों को और भी चीज़ें देखने को मिली हैं। जैसा कि आप जानते हैं, सबसे पहले ट्रैक्स ही डाले जाते हैं, तो यहाँ पे इनिशियली ट्रैक की जो टेस्टिंग है वो यहाँ पे ट्रॉली ट्रायल्स के जरिए की गई है, और जो ट्रॉली ट्रायल्स हैं वो आप लोगों को शुरुआती दिनों में यहाँ पर देखने को मिले भी हैं, जिसमें यहाँ पे ट्रैक के जो अलाइनमेंट है उसके अंदर ज्योमेट्री टेस्ट किया जाता है। पूरा ओवरऑल यहाँ पे एफिशिएंसी देखी जाती है, ट्रैक की परफॉर्मेंस देखी जाती है। और फिर सेकंड नंबर पे यहाँ पे धीरे धीरे यहाँ पे जो रेलवे है उनके कमिश्नर ऑफ रेलवे सेफ्टी आते हैं और वो यहाँ पे आके इंस्पेक्शन करते हैं, जिसमें वो सिग्नलिंग सिस्टम और सेफ्टी मेजरमेंट्स भी होते हैं, जिसमें आप लोगों के interlocking system, level crossings और इलेक्ट्रिफिकेशंस को लेकर यहाँ पे ओवरऑल जांच की जाती है। फिर यहाँ पे आप कह सकते हैं कि थर्ड नंबर पे ओवरऑल यहाँ पे इलेक्ट्रिकल सिस्टम को जांचने के लिए यहाँ पे ओवरऑल ट्रायल होता है, जिसमें आप लोगों के ओवरहेड वायर्स और साथ ही में जो सब स्टेशंस बनाए गए हैं उनकी चेकिंग होती है। और यहाँ पे बहुत ही सावधानीपूर्वक और ध्यानपूर्वक यहाँ पे जांच आप लोग कह सकते हैं, इंस्पेक्शन कह सकते हैं जो होता है यहाँ पे भारतीय रेलवे के अंदर। अब ये रेल लाइन जो है pilibhit shahgarh gauge conversion aman parivartan का काम जो है वो कंप्लीट हो गया है और यहाँ पे जो CRS है, कमिश्नर रेलवे सेफ्टी के इंस्पेक्शन है, वो भी यहाँ पे कंडक्ट कर लिए गए हैं। अब आप लोगों को जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ही बोला था कि यहाँ पे आखिर क्यों ट्रेनें नहीं शुरू की जा रही हैं। देखिए रीज़न जो यहाँ पे है वो ये है कि CRS की जो रिपोर्ट है वो तैयार होकर रेलवे बोर्ड को जा चुकी है। अब रेलवे बोर्ड को यहाँ पे inauguration के लिए ओवरऑल डिसीजन लेना है और जो यहाँ पे आप कह सकते हैं सेफ्टी सर्टिफिकेशन है वो देना है नॉर्थन रेलवे के इस सेक्शन को, ताकि यहाँ पे ऑपरेशन स्टार्ट हो सकें। तो आप और हम pilibhit shahgarh रेल लाइन के लिए सेफ्टी सर्टिफिकेशन का इंतजार कर रहे हैं और साथों साथ में भारतीय रेलवे और भी चीज़ें इस सेक्शन के लिए कर रहा है और साथ ही में यहाँ पे कुछ टेस्टिंग्स और ट्रायल्स और भी चल रहे हैं जिनके ऊपर नेक्स्ट वीडियो में बात करने वाला हूँ, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला था क्या रीज़न है जिसकी वजह से यहाँ पे अभी CRS के बाद भी ट्रेनें नहीं शुरू हो पा रही हैं। तो वो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, बाकी नेक्स्ट वीडियो में और डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे। मैं आज की वीडियो में इतना ही रखता हूँ। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है इस वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा आने वाली अपडेट्स देखने के लिए, और अपने दोस्तों में इस वीडियो को जरूर से शेयर कर दीजिएगा। उम्मीद करता हूँ गाइस वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। मैं आज की वीडियो में इतना ही रखता हूँ। आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर से बताएं और अपने दोस्तों में भी इस वीडियो को जरूर से शेयर करें। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द किसी और नई अपडेट के साथ। आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। जब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। Hope to see you again. Bye bye guys.